असलाम वालेकूम जैसा कि आप लोग जानते हैं कि हमारा गाड़ियों की खरोईद और फरोग का कारूबार है तो आज हमारे पास बहुत बड़ी लॉट मुझूद एक कार की तो उसमें एक नई की BMW कार आई है जो के एंटीक है और 1992 का मॉडल है और माशालला बड़े खुबसुरत है और इसकी आस्किंग प्राइस सेवन थाउसन डॉलर है साथ अजा डालर डिमांड की जारी है तो मैं आपको लेके चलता हूं और दिखाता हूं और वहां दिगर और भी हमारे पास कारे है महुत सारी सेल के लिए और जिसे से में मेरे इस यूटूब पर दिगर वीडियो भी बनी भी है दिगर कारों की तो आईए मैं आपको अभी दुसरी जो भी BMW रेड कलर की कार आई है 1992 की उसका मैं आपको दोरा करवाता हूं आईए मैं आपको लेके चलता हूं ये देखें बेक सैड पर जो है ये सारी कारे मुझूद है हमारे ये सब बेक सैड पर गाड़ी है सेल के लिए मुझूद है ये कार जो देखें आप रेड कलर की है इसको फरोग से पहले हम जो है इसकी पहली डिटेलिंग भी करते हैं ताकि बड़ी और जादा अच्छी है तो मैं इसकी तफसिला से भी आपको आगा करता हूँ और इसके साथ दिगर और गाड़ीं भी हमारे पास मुझूद है तो मैं आपको उसकी दिगर की भी तफसिलात बताता होगा है ये बीम डेवलू का एक्सिरियर आप देखें बहुत रेट कलर की बहुत होपसरत है माशाला अब इसकी डिटेलिंग हो रही है और इसका एंजिन जो है टू पॉइंट फाइब लिटर का है और शिक्स सेलेंडर है ये फोर स्पीड ऑटोमेटिक है और फाइब स्पीड मैनुवल है और ये जर्मनी की बनी हुई है बीम ड पीछे दिगर कारे भी है जो कि इसकी अलग से सेपरेट वीडियो कुछ की बनाई भी गई है और कुछ की बनाएंगे भी ये सब सेल के लिए मोजू दे ये देखें ये बीम डवलू और इंजल जर्मन मेड ये एंटिक गाड़ी है हम अपने पाकिस्तान में तो इसको बाग पड़ा के तो लाखों में बन जाएगी मगर यहां इसकी सिर्फ डिमांड जो है वो इस वक्त सेवन थाउजर्ड डॉलर डिमांड है आस्किंग प्राइज इसकी अभी चुक्छे इसको पर्चेस करने के बाद जो है अब सेल के लिए मोजूद है मारे पास मगर हम पहले इस इसकी हर तरह से इसको बैतरिल करते हैं और जब यह खुबसरत हो जाएगी तो यहां लोग आते हैं इसको देखते हैं और यहां से गाड़ियें पर्चेस करके ले जाते हैं यहां से यह BMW दिगर गाड़ियें भी है ओडी सीवी है सीवीग भी है और इस वग यह BMW की डेटेलिंग हो रही है माशाल्ला एकस्टिरियल इतना खुबसूरत है अभी तो यह सफाई भी इसकी नहीं हुए और सफाई करने से पहले मैं यह बना रहा हूं ताकि इसके बाद का भी मैं आपको बता दू है सफाय मुंने के बाद डिटेलिंग ओने के बाद कि अपनी पहले डिटेलिंग करते हैं उसके बाद इसको सेल के लिए रखते हैं बिल्कुल ताकि लियू जैसी गारी यह लगती है साथ कमाम कि इसकी डिटेलिंग के भी बेशुमार किसमे हैं इसमें और डिटेलिंग में भी बहुत बहुत चीज़े हैं जो करें जाती हैS का आर्टोukt में जोसमें सभसे जाद़धा जो है वो पौलिश है टूु इसलिए पौलिश भाष होता है गाड़ी का और सभसे ज्यादाक्त्षा वर्ग कि तो सरामिक का होता है तो गाडी है जब यह सब चीजें इसमें हो झाती spec WE is से निकली हैं चुकि इनिशल स्टेज पर यह सब देख रहे हैं यह सब हो रहा है इसमें वाश हो रहा है यह हो रहा है मगर जब यह हम इसको एंड में कर लेंगे एक डिर्ड़ गंटे के बाद तो आप देखी का कि ऐसे लगेगी कि जैसे बिलकुल लिउग गारी है यह देखे आप यह बीमडवलूई इसके देखें कैसे चमक रही है कि आप जैसे करीब जाएंगे तो उसमें आपका चैरा नजर आएगा इसके अंदर इतनी मकसद देखें एक ऐसी लगती है कि जैसे आप आप इसमें अपना फेस देख सकते हैं कितना यह किलियर हो जाती है इसके सारी गाड़ी है जो है और पेश्यलरं भी बहुत पाइदार है बहुत जबर्द से यहां सारी चीतों की रिपूर्ट भी होती है गाडियों की के अगर हुझज़ और फ़ाता एकसिर्ण भी होता तो उसकी रिपूर्ट आजाती है तो यह तफसील होती है सारी चीजों की उजातर कोशिश तो हमारी जो पहला मालिक होता है जो जिसके इस्तमाल में हुई होती है हम उससे गाड़ी नेते हैं जाकर इसी मुझार से गाड़ीय आती भी रहती है यह पे दस दिन पर और निकल भी जाती है काफी अच्छी तादा अभी मैं चुक है अपनी गाड़ियों को जो अभी हो रही है उसकी पॉलिश हो रही है फिनिशिंग हो रही है और तू से फिनिशिंग होगी इसके अंदर पॉलिश होगी सेरामिक्स होगा और बहुत सारी चीज़े इसमें करने के बाद मैं आपको बताऊंगा तो ऐसा हैंगे इसको देख लें आप हमारे जो यह पेक्याट के अंदर काफी गाड़ी हैं मुझूद हैं अल्ला के फजल से और लोगों को भी बड़ा इत्माद है इत्मार है तो जो एक गाड़ी ले जाता है तो फिर अपने दोस्त हबाब और अज्जित वकारिब को दुबारा य हैं और यह लहते रहते हैं यहां फे माशाणला काफी गारिये अच्छें सी आती है और आने के बाद सब फुरोक्त हो जाती है penguin अभी भी हमारे पास अपने स्चोग में काफी ताजात में गारिये मौजूद हैं dl यह के लेट ट्रीमेंट्स हो रहा इस में लाता है चोटे चोटे डॉट होते हैं यह सब निकल जाते हैं इससे कि इस अब तक आप आप झाल झाल देखें यह reader है यह बताता है कि और हमें कितना इसमें Polish करना है यह क्या करना है यह दिखें यह आगया एट-three one और आगे जागे दिख लिया कि यहां भी कितनी जरुवत है यह बताता है इसके करें कि इसमें कितना है यह 10 looo गया or हमने यहां पर घरा यहां आगे कितना यह आगbn कितना वर्क करना है तो यह देखें है सब यह हाता ही। यह यह बता नई तूंटी आ ंगा इसके बाद जा कभी बेशी होगी तो इसमें और जाता पालुच करेंगे इस कुण बार करीयो प्रिज़ के लिए निए से लिए से लिए से लिए से लिए सेवार मिलिए ऑज़ करते हैं माशाला देखें कि इतनी जबदस चमक गई ये कार जब पहले इस चाड़ ली ती उसक देखते हैं आप कार का क्या हालत थी और इस वक देखें अभी भी बाकी है थोड़ी सफाय होना वगर देखें अभी से चमक गई है बिल्कुर नहीं लग रही है एकदम है यह नहीं हमारा इसमें फेस नदर आजाएगा अगर हम जाकी देखेंगे गाड़ी में ऐसे जबदस हो गई है कि फेस नदर आने लगा है अगर देखें कि इतना है गाड़ी की डिमांज सेवन थाउजन डालर है देखें बीम डवलू है ओरिजनल पैंट वगेरा एंटिक गाड़ी है बीम डवलू है ऐसे गाड़ी अधूगा लग तेखेंद बीम डवलू है साथ द डालर सिर्फ यह गाड़ीयं भी सेल के लिए मुझूद है ये गाड़ी भी सेल के लिए मुझूद है ये गाड़ी भी मुझूद है सेल के लिए ये गाड़ी भी है सारी ये जाके हमारा facebook page पे marketplace पे जाए facebook पे दाने अलशब्बिर के नाम से पेज है facebook पे उसमें इसारी तफसिलात मिलेगी और लिंक में भी हम दे देंगे अपने पेज का आपको लिंक देंगी नीचे इस वीडियो के साथ लिंक देंगे हमारे फेस्बुक पेज का अबिटम आपको आखिरी में बता हुँँँगे और फिनिश को जाएगी कि अश्चा है झाल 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 के लिए माशाला देखें कितनी चमक गई है आप देखें खुबसरत कैसी हो गई और पहली वाली जब आप इस्टाट वाला मेरा देखेंगे जो शूट तो उसमें बिलकुल मेली कुछ निती है आप देखें कितनी जबर्दस माशाला चमक रही है इसके प्रेंट के ओपर भी प्रेंट के ओपर भी ऑक्सिडेशन था जो पॉलिश से इसको अठाए गया एक दमी तो यह माशाला देखें कितनी नीट इन क्लीन होई है और ऐसे लग रहा है कि जैसे बिलकुल नीव है गाड़ी हमारी यह इसकी डिमांड जो है सेवन थाउजन डालर है बीम डवलू सेव कानियल शबीर के नाम से आप जाके सब यह देख सकते हैं वहां पर यह गाड़ी यह और दिगर गाड़ी यह कुई भी डिटेल मा मुझूद है तो यहां आते हैं माशाला लोग ले जाते हैं जबर्दस तो देखें गाड़ी कि आप फिनिशिंग देखें किती जबर्दस है जबर्दस चार-पांच गंटे लगे इस पर मेनत करते हुए और अब यह इस शकल में आईए अल्ला की फ़सल से अच्छा अल्ला आफिस स्रावालेकूं